तो दोस्तों जैसा कि आप सभी को पता है, कल जो हमारी ग्रैंड लीग की टीम थी बहुत ज़्यादा शानदार थी। कल भी मैंने अपने जो विनिंग स्क्रीनशॉट किए थे, जो स्मॉल लीग की मैंने टीम दी थी उसमें भी आपने मेरी जो रैंक देखी थी बहुत कमाल की नजर आई थी। और फ्रेंड जो मैंने जो स्मॉल लीग्स की जो टीम ली थी, मेगा लीग जो ली थी, मैं हमेशा आपको बोलता हूँ आप ग्रैंड लीग जरूर खेलिए, लेकिन फ्रेंड्स आप मिनी ग्रैंड लीग जरूर खेलिए। मिनी ग्रैंड लीग मतलब एक हज़ार मेंबर तक की जो लीग होती है, पाँच हज़ार मेंबर तक, दस हज़ार तक की जो लीग होती है वो आप ज़्यादा खेलिए कंपेरिजन बड़ी लीग्स के, क्योंकि बड़ी लीग्स में क्या होता है थोड़ा सा कॉम्पिटिशन ज़्यादा होता है। हालांकि हाँ टाइम पास के लिए अच्छा के लिए अगर आप लक हुआ तो आप अच्छा खासा वहाँ पर विन भी कर सकते हैं। लेकिन हाँ कल जो मैंने आपको कहा था कि स्मॉल लीग और मिनी ग्रैंड लीग जरूर लीजिए। कल मेरी अगर एक हज़ार मेंबर की मैं बात करूँ तो मेरी जो टीम थी वो टॉप ट्वेंटी में मेरी टीम थी। तो इसीलिए मैंने आपको बोला था कल भी मेरे जो नो ड्रीम टीम के मेरे दस प्लेयर एक टीम में थे, खाली एक प्लेयर की वजह से मैंने वहाँ पर टॉप नहीं किया था, वरना कल भी मेरी रैंक अच्छी आती। हालांकि जो बीस मेंबर की टीम दी थी उसमें हमारी पहली रैंक थी, वो सारे स्क्रीनशॉट मैंने आपको टेलीग्राम पर कर दिए। फ्रेंड्स अगर आप टेलीग्राम से अभी तक नहीं जुड़े हो तो टेलीग्राम Money Guruji के नाम से लिंक मैंने वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दिए, तो सबसे पहले जाके आप टेलीग्राम से जुड़ जाइए, क्योंकि टेलीग्राम पर आपको फाइनल अपडेट मिलती है, मेरे विनिंग स्क्रीनशॉट वहाँ पर आपको देखने को मिलते हैं। और फ्रेंड्स कोई भी मैं चेंजेस करता हूँ वो भी मैं आपको टेलीग्राम पर बताता हूँ, लेकिन ध्यान ये रखना टेलीग्राम आपको सर्च करने पर नहीं मिलेगा, जो लिंक मैंने वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दी है उसी लिंक से आपको मैं टेलीग्राम पर फॉलो करना है। तो फ्रेंड्स आज भी मैं आपको आप सभी की रिक्वेस्ट पर छः ग्रैंड लीग की टीम देने वाला हूँ। फ्रेंड्स ये जो छः ग्रेड टीम है, अगर आप भी फैंटेसी लवर हो, आप भी खेलते हो ग्रैंड लीग, तो ये जो कॉम्बिनेशन है बहुत ज़्यादा आपको हेल्प करेंगे। तो प्लीज़ वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए। साथ ही साथ मैं इस वीडियो में स्मॉल लीग की टीम भी देने वाला हूँ। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं दोनों ही टीमों की पॉसिबल प्लेइंग इलेवन के बारे में, उसके बाद हम देखेंगे छः ग्रैंड लीग टीम के कॉम्बिनेशन। तो दोस्तों पहले तो मैं आप सभी को बता दूं मैच डिटेल के बारे में। हम बात कर रहे हैं आज के आईपीएल के मुकाबले के बारे में, जो कि खेला जाएगा Mumbai Indians versus Kolkata Knight Rider के बीच में नौ मई यानी कि आज शाम को साढ़े सात बजे से खेला जाएगा डी वाई पाटिल स्पोर्ट्स स्टेडियम पर, जो कि जाना जाता है एक बैलेंस विकेट के लिए, एक न्यूट्रल विकेट के लिए। जितना ज़्यादा एडवांटेज यहाँ पर बल्लेबाजों को मिलता है उतना ही ज़्यादा यहाँ पर गेंदबाजों को भी मिलता है। लेकिन फ्रेंड ध्यान रखना, अगर दोनों ही टीमों के कंपेरिजन की मैं बात करूँ, हेड टू हेड मुकाबले की बात करूँ, तो मुंबई की टीम का पलड़ा थोड़ा सा आज भारी नजर आता है, क्योंकि मुंबई की टीम की बल्लेबाजी बहुत ज़्यादा अच्छी नजर आ रही है। लेकिन हाँ गेंदबाजी थोड़ी सी कमजोर है, क्योंकि जसप्रीत बुमराह विकेट नहीं ले रहे हैं, सबसे बड़ी दिक्कत वहां पर आ रही है मुंबई इंडियन को। लेकिन हाँ अच्छी टीमें अच्छा एक अच्छी भिड़ंत हमें देखने को मिल सकती है। फ्रेंड जो हमारा ऑफिशियल चैनल है Money Guruji, वहां पर ये सारी स्मॉल लीग वाली डिटेल मैंने दे दी है, तो आप स्मॉल लीग डिटेल देखना चाहते हैं तो हमारे Money Guruji ऑफिशियल चैनल पर जाकर आप देख सकते हो। यहाँ पर हम बात करेंगे ओनली ग्रैंड लीग टीम के बारे में, तो डायरेक्टली हम बात करेंगे पॉसिबल प्लेइंग इलेवन और छह ग्रैंड लीग टीम के बारे में। मुंबई इंडियन टीम से मैं बात करूँ तो रोहित शर्मा है, ईशान किशन है, Surya Kumar Yadav, Tilak Varma, Kieron Pollard, Tim David team David. तो बल्लेबाजी बहुत अच्छी नजर आती है यहाँ पर हमें मुंबई की। फिर हम बात करें Murugan Ashwin, Daniel Sams, Riley Meredith, Kumar Kartikeya की जगह दूसरे प्लेयर को खिलाया जा सकता है। वहीं पर जसप्रीत बुमराह, तो गेंदबाजी भी ठीक नजर अच्छी है, लेकिन हाँ इस सीजन में चली नहीं है मुंबई की गेंदबाजी। फिर हम बात कर लेते हैं कोलकाता की टीम से, तो भैया कोलकाता की टीम से ओपनिंग प्लेयर थोड़ा सा कंफ्यूजन बना रहने वाला है। एरोन फिंच के साथ में ओपनिंग कौन करेगा, क्या बाबा इंद्रजीत करेंगे, क्या करेंगे वेंकटेश अय्यर, ये टॉस के बाद ही पता चलेगा। अगर वेंकटेश अय्यर खेलेंगे तो वेंकटेश अय्यर करेंगे। फिर श्रेयस अय्यर है, नीतीश राणा, रिंकू सिंह, Andre Russell, Tim Southee, Sunil Narine, Umesh Yadav last मुकाबले में नहीं खेले थे, इस मुकाबले में हाई चांस से खेलने के अगर पूरी तरह से टॉस के टाइम तक फिट होते हैं तो। फिर शिवम मावी और अनुकूल रॉय। हालांकि फ्रेंड्स आप सभी को बता दूं आज के इस मैच में आपको दो से तीन बड़े बदलाव देखने को मिल सकते हैं, वो मैं आपको बताऊंगा टेलीग्राम पर। टेलीग्राम से जुड़ जाइए, लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में। देख लेते हैं हमारे छह ग्रैंड लीग टीम के कॉम्बिनेशन। दोस्तों ग्रैंड लीग टीम देखने से पहले एक बार मैं आपको बता देता हूँ मेरी आज की स्मॉल लीग टीम कौन सी रहने वाली है, मेरे कौन से कैप्टन वाइस कैप्टन रहने वाले। फ्रेंड जो मैं बताने वाला हूँ वो बताने वाला हूँ फैन टू प्ले के ऐप पर। फैन टू प्ले ऐप बहुत अच्छा ऐप है, अगर आपने अभी तक डाउनलोड नहीं किया तो लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में, तो एक बार जाकर इस ऐप को जरूर डाउनलोड कीजिएगा। फ्रेंड्स आज टेलीग्राम पर मैं थोड़ी देर में पोस्ट कर दूंगा। आज पहले डिपॉजिट पर आपको दो सौ परसेंट तक का बोनस मिल रहा है और पहले डिपॉजिट पर आपको दस परसेंट तक रियल एक्स्ट्रा कैश मिल रहा है, तो मौके का फ़ायदा जरूर उठा लीजिएगा। टेलीग्राम पर मैं डिटेल दे दूंगा। हालांकि आप अगर टेलीग्राम से नहीं भी जुड़ते हो तो यहां पर जैसे ही आप इस ऐप को डाउनलोड करोगे, लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में डाउनलोड कीजिए, डाउनलोड करते ही आपके सामने स्क्रीन पर वो सारी चीज़ें आपको नजर आ जाएगी। तो फ्रेंड्स दो सौ परसेंट जो बोनस मिलता है यहाँ पर हंड्रेड परसेंट लीग चलती है, हंड्रेड परसेंट बोनस लीग चलती है, हंड्रेड परसेंट बोनस से भी आप यहाँ पर खेल सकते हो। और फ्रेंड्स जो छः ग्रैंड लीग की टीम में देने वाला हूँ, ड्रीम की टीम दूंगा। हालांकि ये फैन टू प्ले की स्मॉल लीग की टीम है, मैं ड्रीम की छः टीम दूंगा, लेकिन हाँ इस ऐप पर भी अगर वो छः में छः टीम आप लगाते हो तो पच्चीस परसेंट तक आप बोनस यूज़ कर सकते हो ग्रैंड लीग में, तो पच्चीस परसेंट का तो आपको वहाँ पर डायरेक्टली फायदा हो जाता है। और जो लीडर बोर्ड चल रहा है, कल मैंने आपको बता दिया नया लीडर बोर्ड आज से शुरू हो रहा है फैन टू प्ले ऐप का, तो उसमें भी बहुत बड़ा आपको जीतने का मौका, बहुत कम मैच रह गए हैं, तो जल्दी से आज से स्टार्ट कर दीजिए खेलना अगर आपने अभी तक शुरू नहीं किया है फैन टू प्ले ऐप पर। लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में, तो डाउनलोड कर लीजिएगा। सबसे पहले हम टीम की बात कर लेते हैं। तो आप देखोगे फिलहाल मैं स्मॉल लीग की टीम बता रहा हूँ फैन टू प्ले ऐप पर। तो ईशान किशन को मैंने लिया है, बाबा इंद्रजीत आप लेना चाहें अगर खेलते हैं तो ले सकते हैं। चार बल्लेबाज में लेकर चलूँगा, श्रेयस अय्यर, सूर्य कुमार यादव, रोहित शर्मा और मैंने लिया यहाँ से तिलक यादव का जो अच्छा काम कर रहे हैं। फिर आपके पास ऑप्शन है एरोन फिंच का, टीम डेविड नंबर पाँच नंबर छः पर खेलते हैं, नीतीश राणा नंबर चार पर खेलते हुए नजर आ सकते हैं, फिर वेंकटेश अय्यर खेलते हैं तो अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो। फिलहाल तिलक वर्मा, रोहित शर्मा, सूर्य कुमार यादव और मैंने लिया है श्रेयस अय्यर को। फिर दोस्तों हम बात करें ऑलराउंडर सेक्शन की, तो दो ऑलराउंडर मैंने लिए हैं आंद्रे रसेल और सुनील नारायण को। आप चाहें तो कैरन पोलार्ड और डेनियल सेम में से भी अपनी टीम में ट्राई कर सकते हैं। फिर चार गेंदबाज मैंने लिए हैं, जसप्रीत बुमराह को मैंने भरोसा दिखाया है आज, फिर टीम साउथी को मैंने लिया है, मैंने लिया है उमेश यादव। अगर उमेश यादव इस मैच में नहीं खेलते फिर से तो यहाँ से हम डेनियल सेम जो कि मुंबई टीम के प्लेयर है उन्हें लेकर चलेंगे। बाकी फोर्थ जो मेरे गेंदबाज रहेंगे वो रहेंगे मुरुगन अश्विन। आप चाहें आपके पास जो ऑप्शन है वो शिवम मावी का ऑप्शन है, रिली मेरित का बहुत अच्छा ऑप्शन है। बाकी हर्षित राणा और कुमार कार्तिकेयन को आप रिस्क लेना चाहें तो ट्राई कर सकते हैं। फ्रेंड्स जो मेरी फैन टू प्ले ऐप की स्मॉल लीग की टीम रहेगी वो कुछ इस प्रकार रहेगी। हालांकि फ्रेंड्स पहले तो fan to play app download कीजिए, लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में, फायदे मैंने आपको बताई दिए। तो यहाँ से आप देखोगे ईशान किशन, रोहित शर्मा, सूर्य कुमार यादव, तिलक वर्मा को मैंने लिया है, फिर श्रेयस अय्यर, सुनील नारायण, आंद्रे रसेल मेरी टीम में आ गए, मुरुगन अश्विन, उमेश यादव, टीम साउथी और जसप्रीत बुमराह। उमेश यादव अगर पूरी तरह से फिट होंगे तो ही खेलेंगे, अगर ये नहीं खेलते तो इनकी जगह मुंबई के जो डेनियल सेम है उन्हें अपनी टीम में आप ले सकते हो, या फिर रिली मेरित को भी आप ट्राई कर सकते हो। इस तरह से आप कॉम्बिनेशन बना सकते हो। तो चलिए अब छः ग्रैंड लीग की टीमें देख लेते हैं।
तो फ्रेंड्स यहाँ पर मैं आपको देने वाला हूँ छः ड्रीम की ग्रैंड लीग की टीम। हालांकि आप किसी भी ऐप पर ये छः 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 टीमें यूज़ कर सकते हो। फ्रेंड्स पहले तो मैं आपको बता दूँ छः टीम से आप बीस टीम भी बना सकते हो। कैसे आप बना सकते हो, टीम बिल्कुल सेम रहेगी, टीम से आपको छेड़छाड़ नहीं करनी, only captain vice captain change करने। जैसा कि इसमें मैंने आंद्रे रसेल, ईशान किशन किया है। दूसरी टीम में आप क्या कर सकते हो, सूर्य कुमार यादव, रोहित शर्मा कर सकते हो। तीसरी टीम में आप क्या कर सकते हो, उमेश यादव, टीम साउथी कर सकते हो। फोर्थ टीम में आप क्या कर सकते हो, रोहित शर्मा, जसप्रीत बुमराह कर सकते हो। फिफ्थ टीम में आप क्या कर सकते हो, उमेश यादव, सुनील नारायण कर सकते हो। तो इस तरह से ओनली आपको कैप्टन वाइस कैप्टन चेंज करने, ज़्यादा कोई आपको छेड़छाड़ नहीं करनी। ध्यान रखना जो छः टीम देने वाला उसमें कैप्टन वाइस कैप्टन आपको आपकी मर्जी से बनाने हैं। पहली टीम की हम बात कर लें तो ईशान किशन, रोहित शर्मा, सूर्य कुमार यादव, तिलक वर्मा, श्रेयस अय्यर, फिर Sunil Narine, Andre Russell, Tim Southee, Umesh Yadav, Jasprit Bumrah और मुरुगन अश्विन। जो स्मॉल लीग की टीम थी वो सेम टीम मेरी ग्रैंड लीग में भी रहने वाली है, जो फर्स्ट टीम है। सेकंड टीम की मैं बात करूं तो मेरी जो सेकंड टीम है थोड़ी सी हटके आपको देखने को मिलेगी। ईशान किशन, रोहित शर्मा, सूर्य कुमार यादव, श्रेयस अय्यर, सुनील नारायण, टीम साउथी और उमेश यादव। तो ये जो टीम है मुंबई को फेवर करते हुए बनी है। टॉप थ्री मैंने मुंबई के लिए और यहाँ से टॉप फोर गेंदबाज मैंने लिए डेनियल सेम, जसप्रीत बुमराह, रिली मेरी तीनों पेसर, फिर यहाँ से मुरुगन अश्विन मेरी टीम में आ जाते हैं। तो मुंबई को फेवर करती हुई ये टीम है। सुनील नारायण बल्लेबाजी और गेंदबाजी दोनों से कंट्रीब्यूट करते हैं। वहीं पर बल्लेबाजी इतनी स्ट्रॉन्ग नजर नहीं आ रही कोलकाता की, तो यहाँ पर मैंने टीम साउथ और उमेश यादव को लिया। उमेश यादव नहीं खेलेंगे तो एक बल्लेबाज हम यहाँ से बढ़ा सकते हैं। तो ये मेरी सेकेंड टीम है ग्रैंड लीग की। तीसरी टीम मेरी पूरी तरह से कोलकाता को फेवर करते हुए मैंने बनाई है। इसमें मैंने क्या किया है, इसमें मैंने लिया है तिलक वर्मा को, सूर्य कुमार यादव को, ईशान किशन फिक्स रहेंगे क्योंकि विकेट कीपर में दूसरा अच्छा ऑप्शन नहीं है। फिर आरन फिंच, श्रेयस अय्यर मेरी टीम में आ गए। कायरन पोलार्ड को मैंने लिया है क्योंकि यहाँ पर मैंने जो फोकस किया है थोड़ा सा मिडिल ऑर्डर पर किया, मैंने फोकस किया है। फिर Sunil Narine, Andre Russell, Tim Southee, Umesh Yadav और शिवम मावी, ये मेरी तीसरी ग्रैंड लीग की टीम रहने वाली। उमेश यादव या कोई दूसरा प्लेयर इस मैच में नहीं खेलता तो उसी का कॉम्बिनेशन हम अपनी टीम में ले लेंगे। फोर्थ टीम की बात करूँ जो मेरी फोर्थ टीम रहेगी उसमें आप देखोगे टॉप थ्री को मैंने लिया है मुंबई इंडियन की टीम से, फिर श्रेयस अय्यर, एरोन फिंच और नीतीश राणा को मैंने अपनी टीम में लिया है। फिर आप देखोगे आंद्रे रसेल मेरी टीम में आ गए जो कि बल्लेबाजी गेंदबाजी दोनों से कंट्रीब्यूट करते हैं। टीम साउथी उमेश यादव मेरे फिक्स रहेंगे और जसप्रीत बुमराह और रिली मेरे मेरे फिक्स रहेंगे। आज मैं भरोसा दिखा रहा हूँ थोड़ा सा जसप्रीत बुमराह पर। तो ये मेरी फोर्थ ग्रैंड लीग की टीम रहेगी। नेक्स्ट टीम की हम बात करें तो मेरी नेक्स्ट जो टीम है आपको देखने को मिलेगी, बहुत हटके टीम देखने को मिलेगी क्योंकि यहाँ पर मैंने जो भरोसा दिखाया है मिडिल ऑर्डर पर दिखाया है, चारों के चारों मिडिल ऑर्डर जो बल्लेबाज कह सकते हैं, गेंदबाज और बल्लेबाज दोनों कह सकते हैं। एज ए ऑलराउंडर मतलब Kieron Pollard, Sunil Narine, Andre Russell और डेनियल सेम मेरी टीम चारों के चारों ऑलराउंडर मैंने लिए। सूर्य कुमार यादव, तिलक वर्मा को मैंने लिया, दोनों बेहतरीन काम कर रहे हैं। मुंबई इंडियन की टीम से अभी कोई अच्छा खेल रहा है तो ये दोनों अच्छे प्लेयर खेल रहे हैं। फिर श्रेयस अय्यर और ईशान किशन मेरी टीम में आ गए। फिर यहाँ से टीम साउथी उमेश यादव और रिली मेरित को मैंने लिया। ये कॉम्बिनेशन बहुत कम लोग बनाएंगे और अगर ये चल गया तो आपको एक तरफा ग्रैंड लीग नहीं तो मिनी ग्रैंड लीग तो आसानी से विन करवा ही सकता है। नेक्स्ट टीम की बात करूँ तो मेरी जो नेक्स्ट टीम है उसमें फिर से आप देखोगे एक बैलेंस टीम है। टीम साउथी, सुनील नारायण और आंद्रे रसेल मेरी टीम में आ गए। फिर Jasprit Bumrah, Daniel Sams, Riley Meredith और मुरुगन अश्विन मेरी टीम में आ गई।
टॉप थ्री मेरी टीम में आ गए ईशान किशन, रोहित शर्मा, सूर्य कुमार यादव, वहीं पर सुनील नारायण, आंद्रे रसेल और यहाँ से श्रेयस अय्यर। तो ये टीम भी मुझे बहुत ज़्यादा अच्छी नजर आती है। ध्यान रखना कैप्टन वाइस कैप्टन आपको आपकी इच्छा से बनाने हैं, कैप्टन वाइस कैप्टन आपको कॉपी नहीं करने हैं। तो फ्रेंड्स ये छः कॉम्बिनेशन थे आज की मेरी टीम के। ध्यान रखना fan2play app की लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में, तो डाउनलोड करके जरूर से मौके का फायदा उठा लीजिएगा। टेलीग्राम पर मैं ऑफर के बारे में बता दूंगा, साथ ही साथ टेलीग्राम पर आपको फाइनल टीम मिलेगी। लेकिन ध्यान रखना टेलीग्राम Money Guruji के नाम से है। पैंतीस हज़ार यूज़र हमारे साथ जुड़ चुके हैं, आप भी जुड़ जाइए। लेकिन ध्यान रखना टेलीग्राम सर्च करने पर बिल्कुल नहीं मिलेगा। जो लिंक मैंने वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दी है टेलीग्राम की, उसी लिंक से आपको मैं टेलीग्राम पर फॉलो करना है। Thank you very much.